Welcome to Blender. इस वीडियो में हम कर्व के बारे में जानेंगे और देखेंगे कितने टाइप्स के कर्व होते हैं और कर्व का यूज़ क्या होता है। तो वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले शिफ्ट ए प्रेस करेंगे, कर्व में जाएंगे और आप देख सकते हो यहाँ पर काफ़ी टाइप के कर्व है। और अगर आपको ये कर्व दिखाई नहीं दे रहा है तो आपको पहले एडिट में प्रेफरेंसेस में जाना पड़ेगा और यहाँ पर एड ऑन में आपको ये इनेबल करना पड़ेगा, ऐड कर्व एक्स्ट्रा ऑब्जेक्ट। तो शिफ्ट ए प्रेस करते हैं, कर्व में आते हैं। यहाँ पर वैसे आपको काफ़ी टाइप के कर्व दिखेंगे, लेकिन जो मेन कर्व है जो मैं ज़्यादा यूज़ करता हूँ वो है बेजियर, सर्कल और एक है पाथ। तो सबसे पहले मैं बेजियर को ऐड करूँगा तो कुछ इस तरह का आपको ये कर्व दिखेगा। इसको अगर मैं एडिट मोड पर जाऊंगा तो आपको दो पॉइंट दिखेंगे जिसकी मदद से आप इसका शेप चेंज कर सकते हो, इसको आप रोटेट कर सकते हो, मूव कर सकते हो और इसको स्केल कर सकते हो। और इसी तरह एक दूसरा जो है वो है सर्कल। सर्कल को भी ऐड करेंगे तो सर्कल भी इसी तरह का है, लेकिन इसका जो शेप है वो सर्कल में है। तो इसमें आपको चार पॉइंट दिखेंगे जिसकी मदद से आप इसका शेप जो है चेंज कर सकते हो। और तीसरा जो है वो है पाथ। तो पाथ जो है ये थोड़ा सा अलग है, ये जो है ये थोड़ा लाइनिश लुक है इसमें। इसमें भी अगर मैं एडिट मोड पर जाऊंगा तो आप देख सकते हो इसमें काफ़ी सारे डॉट्स है और इसको अगर मैं ऊपर की साइड ड्रैग करूँगा तो आप ये देख सकते हो काफ़ी स्मूथ कर्व है इसमें, मतलब कि ये अपनी स्मूथनेस जो है ये मेंटेन रखता है, चाहे आप जितना भी इसको ड्रैग करो। तो ये एक फ़र्क है दोनों कर्व में। और इसके अलावा इसमें अभी तो ये खाली एक लाइन है, इसमें कोई ज्योमेट्री नहीं है। तो इसमें ज्योमेट्री ऐड करने के लिए हमें इस सेटिंग पर जाना पड़ेगा, प्रॉपर्टीज़ पर। यहाँ पर हम ज्योमेट्री में जाएंगे, यहाँ पर नीचे बेवल में, और इसमें डेप्थ आपको दिखेगा। इसको आप जितना इंक्रीज़ करोगे उसकी साइज़ जो है उतनी ज़्यादा इंक्रीज़ होगी। तो इसमें हम अभी पॉइंट वन रखेंगे। और सिमिलरली यहाँ पर अगर आप एज में देखोगे तो ये काफ़ी एंगुलर लुक है, इतनी स्मूथनेस नहीं है। तो यहाँ पर आप रिजोल्यूशन इंक्रीज़ कर सकते हो, इसको मैं ट्वेंटी रखूँगा। आप देख सकते हो काफ़ी स्मूथ हो चुका है। और ये जो फील कैप का ऑप्शन है, अगर आपको ये फील करना हो तो आप फील कर सकते हो, नहीं करना हो तो आप अनचेक कर सकते हो इसको। और इसमें अगर हम एडिट मोड पर जाते हैं तो आप देख सकते हो इसमें जो पॉइंट है ये काफ़ी कम है। और अगर मुझे एक्स्ट्रा पॉइंट ऐड करना है तो मैं इससे पहले पूरा सिलेक्ट करूँगा और राइट क्लिक सब डिवाइड। तो आप देख सकते हो जैसे मैंने सब डिवाइड किया इसमें जो एक्स्ट्रा पॉइंट है वो ऐड हो चुके हैं। और एक बार अगर मैं सब डिवाइड करूँगा, आप देख सकते हो जितने जितना ज़्यादा मैं सब डिवाइड करूँगा उतना ये स्मूथ बनेगा और उतनी ज़्यादा इसमें डिटेल ऐड होगी। और सिमिलरली अब अगर इसको मुझे एक्सट्रूड एक्सट्रूड करना है तो मैं ई प्रेस करके इसे एक्सट्रूड भी कर सकता हूँ। तो आप देख सकते हो इसका जो शेप है वो भी अपने आप चेंज हो रहा है।
और सिमिलरली अगर मुझे डुप्लीकेट करना है, जितना भी डुप्लीकेट करना है उतना सिलेक्ट करने के बाद मैं शिफ्ट डी प्रेस करूँगा तो ये डुप्लीकेट भी हो जाएगा। और अगर मुझे इसको ज्वाइन करना है जो फर्स्ट और लास्ट है तो इसको पहले दोनों को सिलेक्ट करना पड़ेगा और एफ प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हो कितना परफेक्ट तरीके से ये ज्वाइन हो चुका है। अच्छा, जैसे हमने यहाँ पर ये ज्योमेट्री ऐड की है, सिमिलर ज्योमेट्री जो है आप इस कर्व में भी ऐड कर सकते हो। तो पहले इस पर आ जाते हैं। अच्छा, यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पर राउंड, ऑब्जेक्ट और प्रोफाइल। अगर मैं ऑब्जेक्ट में जाऊँगा तो आप देख सकते हो ये अभी फिर से पहले जैसा हो गया है। इसका ऑब्जेक्ट का मतलब ये है कि जो भी ऑब्जेक्ट हम बनाएंगे उसका शेप अगर हमें इसमें ऐड करना हो तो उसमें ये काम लगेगा। फॉर एग्जांपल अगर ये सर्कल है, पहले मैं इसे साइड पर रखूँगा, इस सर्कल का शेप मुझे इसमें एज अ ज्योमेट्री ऐड करना हो तो पहले मैं इसको सिलेक्ट करूँगा, यहाँ पर ऑब्जेक्ट में जाऊँगा और यहाँ पर मैं सिलेक्ट करूँगा बेजियर सर्कल। तो आप देख सकते हो ये जो शेप है सेम टू सेम हमें यहाँ पर ज्योमेट्री में देखने मिलेगा। और यहाँ से अगर हम इसे चेंज करना हो साइज़ तो आप यहीं से आप डायरेक्टली चेंज कर सकते हो। और सिर्फ साइज़ ही नहीं बल्कि इसका शेप भी अगर आपको चेंज करना हो तो आप यहाँ से एडिट करने के बाद जैसा भी आपका, आपको शेप रखना है आप यहाँ से डिसाइड कर सकते हो। तो देख सकते हो एक बीन की तरह मैंने शेप रखा है इसमें। और तीसरा इसमें जो है वो है प्रोफाइल। अगर मैं प्रोफाइल सिलेक्ट करूँगा, पहले तो मुझे ये सिलेक्ट करना पड़ेगा प्रोफाइल। अब देख सकते हो इसमें एक लाइनिश लुक मिलेगा आपको जिसके अंदर जो है डॉट हो गए। अगर मैं इसे ड्रैग करूँगा तो जैसे मैं ड्रैग करूँगा तो उसी तरह का शेप यहाँ पर बनेगा। तो ये जनरली तब काम आता है जब हमें कोई डिज़ाइन बनानी हो या कोई कॉम्प्लेक्स डिज़ाइन बनानी हो। देख सकते हो कितना खूबसूरत लग रहा है। और इसके अलावा ये जो इसमें जो आर्क है ये इतना स्मूथ नहीं है, तो इसमें स्मूथनेस के लिए हमें पहले यहाँ एक्टिव स्प्लाइन में जाना पड़ेगा। यहाँ पर नीचे आपको रिजोल्यूशन दिखेगा, अगर मैं इसे कम करूँगा तब देख सकते हो काफ़ी एंगुलर लुक है। तो इसमें मैं 40 टाइप करूँगा, तो देख सकते हो कितना स्मूथ बन चुका है। अच्छा, अगर मैं इसमें ऊपर जाऊँगा तो आपको यहाँ पर फिल मोड दिखेगा। अगर मैं इसमें बैक सेलेक्ट करूँगा तो इसमें जो सिर्फ बैक वाला हिस्सा है वही दिखाई देगा। सिमिलरली इसमें फ्रंट, और अगर मैं हाफ लूँगा तो ये हाफ में कन्वर्ट हो जाएगा, लेकिन अभी हमें इसमें फुल रखना है। तो ये था कुछ इन्फॉर्मेशन कर्व के बारे में। अच्छा, अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि ये कर्व का यूज़ कहाँ पर होगा। इसका यूज़ जो है जनरली बाल बनाने में होता है, जैसे कि कोई कैरेक्टर के अगर आपको बाल बनाने हैं उसमें यूज़ होगा, या कोई पाइपलाइन बनानी हो, या ट्यूब बनाना हो, या कोई डिज़ाइन बनानी हो तो उसमें जनरली इसका यूज़ होगा। और वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.